नमस्कार, स्वागत है आपका VAMA टीवी पर। मैं हूं आपके साथ में श्वेता गर्ग। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि तेरह तारीख को Karva Chauth का व्रत होने वाला है, जिसमें कई लोगों को संशय बने रहते हैं कि उसका व्रत किस तरीके से करना चाहिए, उस व्रत पूजा विधि और सामग्री में क्या-क्या रखना चाहिए, ये सभी जानकारी के लिए आइए आज हम आपको ले चलते हैं अपने स्टूडियो में, जहां पर हमारे साथ में मौजूद हैं आचार्य डॉ.शैलेश तिवारी जी, जिनसे हम जानेंगे कि किस तरीके से Karva Chauth की व्रत विधि की जाती है और किस समय पर की जाए जिससे आपका व्रत सफल हो सके। तो आइए सीधे बात करते हैं डॉ.शैलेश तिवारी जी से। VAMA टीवी के स्पेशल प्रोग्राम Karva Chauth के स्पेशल प्रोग्राम में आचार्य जी आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
आचार्य जी, बा-, जैसे हमेशा कोई व्रत होता है या कोई पूजन विधि होती है तो लोगों को बहुत ही एक संशय बना रहता है, क्योंकि सही विधि और सही सामग्री वगैरह ना पता होने की वजह से हम लोग सही से व्रत नहीं कर पाते हैं और उसका जो फल मिलता है वो फल भी नहीं मिल पाता है। तो आज अभी जैसा कि तेरह तारीख को Karva Chauth का व्रत है, तो सबसे पहले तो आप हमें बताइए कि Karva Chauth क्या है और इसकी इतिहास क्या है।
VAMA टीवी के सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन और आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत ही अच्छा प्रश्न आपने किया है कि Karva Chauth क्या है। तो देखिए, Karva Chauth जो है वह जन सामान्य की भाषा है और Karva Chauth का जो शास्त्रीय नाम है वह है करक चतुर्थी। करक चतुर्थी कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चंद्रोदय व्यापिनी जो तिथि होती है, जिसमें चंद्रमा को चतुर्थी तिथि में हम अर्घ देते हैं, वह करक चतुर्थी यानी कि Karva Chauth के नाम से जाना जाता है। रही बात इसके इतिहास की, तो पुराणों में यह कथा प्राप्त होती है कि द्वापर युग में पांडवों के द्वारा यमराज इत्यादि हार जाने के पश्चात वह जंगल में द्वादश वर्षों तक निवास करते हैं। उस समय दुख से व्याकुल द्रौपदी भगवान श्री कृष्ण से अपने दुखों के समूल नाश के लिए उपाय और प्रयत्न पूछती हैं। श्री कृष्ण बतलाते हैं कि देवी द्रौपदी, आप करक चतुर्थी यानी कि Karva Chauth का व्रत कीजिए और इस व्रत के करने से आपके समस्त दुख नष्ट हो जाएंगे और पांडव पुनः राज्य का अधिकार पाएंगे और आपको सौभाग्य की अक्षुण्ण प्राप्ति होगी। यह यानी कि द्वापर युग में इस व्रत को श्री कृष्ण के द्वारा उपदिष्ट किया गया है और जब उन्होंने कथा बतलाई है वह और भी प्राचीन है। इसका मतलब ये हुआ कि यह आदिकाल से यह व्रत हमारे, अ, धार्मिक अंग है, धार्मिक हिस्सा है और सभी इसको करके अक्षुण्ण और अक्षय लाभ प्राप्त करते हैं।
जी आचार्य जी, बाकी तो आप, आपने अभी इतिहास के बारे में, आपने Karva Chauth का इतिहास के बारे में बताया कि किस तरीके से ये Karva Chauth के व्रत शुरू किया गया। उसका सही मायनों में अगर हम अर्थ और महत्व की बात करते हैं तो क्या महत्व होता है इस व्रत का?
देखिए, मानव जीवन में धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, यह चार पुरुषार्थ होता है। और इस मानव जीवन में जो धर्मपत्नी होती है वह त्रिवर्ग की कारणी हमारे शास्त्रों में बतलाई गई है। भार्या त्रिवर्ग करणम शुभशील युक्ता। भार्या जो होती है वह धर्म, अर्थ, काम को देने वाली होती है। और देखिए, जब विवाह संस्कार होता है और जब परिक्रमा होती है, जिसको जन सामान्य की भाषा में हम फेरे कहते हैं, तो उसमें पत्नी आगे तीन पग चलती है।
जी।
वह तीन पग धर्म को प्रकट करने वाला होता है, अर्थ को प्रकट करने वाला होता है और काम को प्रकट करने वाला होता है। तो देखिए, जैसे कि पग में सबसे पहला जो शब्द आता है वह शब्द है धर्म, यानी कि पत्नी धर्म कार्यों में आगे रहती है। वचन भी प्राप्त करती है कि भाई हम धर्म कार्य जब भी करेंगे आप उसमें बाधा नहीं बनेंगे, अपितु आप हमारा हमेशा उत्साहवर्धन करेंगे। तो सभी व्रतों का धार्मिक महत्व है और हमारे भारतीय संस्कृति में जो हमारी मातृशक्तियां हैं वह धर्म परायणा हैं, क्योंकि वह सीता, सावित्री, अरुंधति आदि माताओं के पदचिन्हों पर चलने वाली भारत की गौरवपूर्णा नारियां हैं। तो उनसे यह धर्म की प्राप्ति होती है। और जिस तरह से माता शिशु का पालन करती है, वैसे ही वही मातृशक्ति पत्नी के रूप में हमारे सौभाग्य की, यानी कि हमारे दीर्घायुष्य की कामना करती है और उस दीर्घायुष्य की कामना की पूर्ति के लिए यह व्रत, करवा चौथ का व्रत हमारे माताओं के द्वारा किया जाता है।
जी आचार्य जी, आपने बहुत ही खूब अच्छे आपने बहुत ही खूब हमें बताया कि ये व्रत क्यों किया जाता है, किस लिए व्रत किया जाता है, कि पत्नियां अपने पतियों की दीर्घायु के लिए ये व्रत करती हैं। लेकिन आचार्य जी, ये चीज़ है कि ये करवा चौथ व्रत की जो नाम की उत्पत्ति है, उस नाम की उत्पत्ति कैसे हुई है? क्योंकि एक हर व्रत के पीछे कोई ना कोई मायने होते हैं, कोई ना कोई एक कारण होता है। तो करवा चौथ व्रत की जो उत्पत्ति की गई है, नाम की उत्पत्ति, वो किस वजह से की गई है?
जी देखिए, कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष में यह होता है। तो कार्तिक और विशेष रूप से इसमें जो पूजन किया जाता है और जो अर्घदान किया जाता है वह एक पात्र विशेष से होता है, जिससे उसको हम अर्घ प्रदान करते हैं, चंद्रमा को अर्घ प्रदान करते हैं। वो करवा होता है, एक मिट्टी का पात्र होता है जिसको करवा कहते हैं। तो इसीलिए उससे अर्घ प्रदान करने के कारण जन सामान्य में चतुर्थी तो तिथि है ही, लेकिन जन सामान्य में उसका नाम उस करक से, यानी कि उस करवा से जोड़ दिया गया है, जिससे कि यह जन सामान्य में यह धारणा हो जाए कि यह करवा के माध्यम से किया जाता है, इसलिए यह चौथ है वो करवा चौथ के नाम से जाना जाएगा।
जी। जी जी। बाकी आचार्य जी, इस व्रत का कोई विशेष मंत्र भी होता है? क्योंकि हर पूजा विधि में एक मंत्र का शुभ माना जाता है, एक मंत्र किया जाता है, तो क्या इस व्रत में भी किसी मंत्र, कोई किसी प्रकार का कोई मंत्र होता है?
जी देखिए, जो भी व्रत किया जाता है उसमें कोई ना कोई इष्ट देव, उपास्य देव अवश्य ही होते हैं।
जी।
यह जो Karva Chauth का व्रत है, इसमें भगवान शिव, माता पार्वती, स्वामी कार्तिकेय और उनका परिवार तथा भगवती तुलसी, सूर्य, चंद्रमा, गंगा और गाय इत्यादि का पूजन होता है। और विशेष रूप से इसमें चंद्रमा के उदय होने पर चंद्रमा को अर्घ्य प्रदान किया जाता है।
जी।
तो शिव पार्वती की हम जब स्थापना करते हैं तो ओम नमः शिवाय कह करके साधारण रूप से वैदिक मंत्र तो है ही, लेकिन सभी लोग वैदिक मंत्रों का वाचन करने में समर्थ नहीं है, इसलिए ओम नमः शिवाय कह करके भगवान शिव का, ओम पार्वती नमः कह करके माता पार्वती का, ओम श्री गणेशाय नमः कह करके गणेश जी का, ओम कार्तिकेयाय नमः कह करके भगवान कार्तिक का, ओम तुलसी देव्यै नमः कह करके माता तुलसी का, ओम गंगा देव्यै नमः कह करके गंगा जी का, ओम सूर्याय नमः कह करके सूर्य का, ओम चंद्राय नमः कह करके चंद्रमा का हम ध्यान करते हैं, आवाहन करते हैं। और जब अर्घ्य प्रदान करते हैं चंद्रमा का, जो कि विशेष महत्व है, क्योंकि अर्घ्य प्रदान करेंगे और उसके बाद ही जल इसमें ग्रहण किया जाता है, तो उस समय कहते हैं कि ज्योत्स्नापते नमस्तुभ्यम नमस्ते ज्योतिषांपते नमस्ते रोहिणीकांत गृहाणार्घ्यम निशाकर।
जी।
और दूसरा भी इसका मंत्र है कि समुद्र मथनोज्जातः शिव भालौ प्रभाकरौ अनुकंपय माम देव गृहाणार्घ्यम निशाकर। इस मंत्र से हम चंद्रमा को अर्घ दे करके और अपने व्रत की पूर्णता करते हैं।
जी, आचार्य जी आपने बहुत सारे मंत्र बताए हैं कि इन इन मंत्रों का उच्चारण करना चाहिए, लेकिन ये होता है कि लोगों को जानकारी नहीं होती है, तो जैसा कि ये ऐसा होता है कि जानकारी ना होने की वजह से किस मंत्र का उच्चारण करें, किसका नहीं करें। अगर किसी को इन सब चीज़ों का ज्ञान नहीं है, तब उसमें कोई एक ऐसा मंत्र आप बताइए कि कोई एक ऐसा मंत्र जिस मंत्र के करने से उनका व्रत सफल हो सके।
कुछ नहीं, वह ओम पार्वत्यै नमः, ओम शिवाय नमः, यह तो देखिए बहुत ही साधारण से मंत्र हैं।
जी।
केवल नाम रख करके अगर थोड़े से भी संस्कृत भाषा का अगर उनको ज्ञान है तो चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर देंगे तो नमस्कार का प्रयोग हो जाएगा। और अगर कुछ भी नहीं कह सकते तो मन में देखिए श्रद्धा और जो भावना है वह बलवती होती है। श्रद्धा और विश्वास के माध्यम से जब हम किसी भी प्रकार का कर्म करते हैं, चाहे वह मंत्रक हो अथवा समंत्रक हो, भगवान हमारी कामना को अवश्य ही पूर्ण करते हैं। इसलिए मन में यह नहीं रखना है कि हमें इसका ज्ञान नहीं है, बस श्रद्धा और भावना आपकी उत्तम होनी चाहिए। आपको व्रत का पूर्ण फल भगवान के द्वारा अवश्य दिया जाएगा।
जी, आचार्य जी वैसे तो हमेशा ये होता है कि कोई भी मंत्र का उच्चारण 108 बार शुभ माना जाता है, तो क्या इन मंत्रों का उच्चारण भी 108 बार ही करना है या अपनी श्रद्धा अनुसार पाँच, ग्यारह, सात इस तरीके से भी शुभ माना जाता है, तो उनके हिसाब से भी किया जा सकता है।
जी, देखिए, जप के कई प्रकार हैं। जो मंत्र होता है वह जपनीय और पठनीय दो प्रकार के मंत्र होते हैं।
जी।
तो जब विशेष किसी कामना से जब हम मंत्र का वाचन करते हैं तो उसमें यह आवश्यक नहीं कि उसको 11 बार करें, 108 बार करें या 1008 बार करें। उसमें है कि कामना परक रूप से अगर 108 बार जपना आवश्यक है और शास्त्रीय विधान है तो हमें अवश्य जपना चाहिए। लेकिन मान लीजिए हमें आवाहन करना है, प्रार्थना करनी है, तो हम एक बार भी कहेंगे तो ध्यान हो जाएगा, एक बार बोलेंगे तो आवाहन हो जाएगा और एक बार ही बोलेंगे तो प्रार्थना भी हो जाएगी और देवता इसको स्वीकार करते हैं।
जी।
तो अगर जपनीय नहीं है और शास्त्र का यह नियम नहीं है कि यहाँ पर 108 बार ही करना है, तो आप एक बार अथवा एकाधिक बार कर सकते हैं।
जी, और आचार्य जी, इस बार जो तेरह तारीख को जो Karva Chauth का व्रत है उसके क्या संयोग बन रहे हैं, क्या शुभ मुहूर्त है, किस समय पे पूजा अर्चना करनी है, तो उसके बारे में भी ज़रा आप हमारे
बहुत ही उत्तम प्रश्न आपने पूछा है कि इस बार 13 अक्टूबर को Karva Chauth का व्रत हमारी मातृशक्तियों के द्वारा किया जाएगा और सायंकाल, क्योंकि चंद्रोदय का महत्व है, इसलिए सायंकाल छह बजकर के पंद्रह मिनट से यह इसका मुहूर्त, उत्तम मुहूर्त प्रारंभ हो रहा है, जो सात बजकर के अट्ठावन मिनट तक चलेगा, क्योंकि सात बजकर के अट्ठावन मिनट पर चंद्रोदय होगा और चंद्रमा को अर्घ प्रदान करके और अपनी सौभाग्य की कामना करके मातृशक्तियाँ जल इत्यादि ग्रहण करेंगी और अपने अखंड सौभाग्य की कामना करेंगी।
जी।
इसलिए इसका जो मुहूर्त है सायंकाल छह बजकर के पंद्रह मिनट से लेकर के सात बजकर के अट्ठावन मिनट सायंकाल तक शुभ मुहूर्त का संयोग है।
जी, तो आपने मुहूर्त के बारे में तो सबको बता ही दिया है कि किस मुहूर्त पर करना है, लेकिन उसकी जो सही में जो पूजन विधि है, पूजन विधि के बारे में भी आप बताएं कि किस तरीके से हम पूजन विधि कर सकते हैं और किस तरीके से, मतलब क्या-क्या चीज़ें उस पूजन विधि में, उस सामग्री में क्या-क्या चीज़ होनी चाहिए।
जी, देखिए, पूजन की विधि बहुत ही सूक्ष्म और बहुत ही विस्तार पूर्वक भी है। पंचोपचार, दशोपचार और षोडशोपचार पूजा की विधि हमारे शास्त्रों में वर्णित है। और इसमें एक वेदी बनाई जाती है जिसमें चंद्रमा, सूर्य, तुलसी जी का पौधा, गाय और कुम्हारिन, मनिहारिन इत्यादि के चित्र बनाए जाते हैं और भगवान शंकर जी, माता पार्वती, भगवान कार्तिकेय, भगवान श्री गणपति, इन सभी की मूर्ति लगाई जाती है। और वहाँ पर अपने पास पूजन की जो भी उपचार है, जैसे रोली हो गया, चंदन हो गया, अक्षत हो गया, पुष्प हो गया, धूप दीप नैवेद्य की सामग्री हो गई, फल हो गया, नारियल हो गया, तांबूल हो गया यानी कि पान का पत्ता हो गया, सुपारी, लौंग, इलायची, और सबसे मुख्य है कि सौभाग्य द्रव्य जो होते हैं, यानी कि चूड़ी है, बिंदी है, मेहंदी है, फीता है, सिंदूर है, ये जो सौभाग्य की जो सामग्रियाँ कही गई हैं वो सौभाग्य की सामग्रियाँ आवश्यक हैं। और अपने श्रद्धा से, अपने सामर्थ्य से अगर पंचोपचार हो, दसोपचार हो अथवा षोडशोपचार हो, उस सामग्री को रख करके और विधिवत भगवान गणपति से प्रारंभ करके और माता पार्वती, भगवान शिव समस्त परिवार का पूजन अर्चन करके और सबसे अंत में भगवान चंद्रमा का अर्घ्य प्रदान करके और अपने इस व्रत की पूर्णता मातृशक्तियों को करना चाहिए।
जी आचार्य जी, बाकी ये है कि इस व्रत को रखने के लिए क्या कोई विशेष तैयारी भी करनी पड़ती है, कुछ विशेष बातों का भी ध्यान रखना पड़ता है कि जिसके चलते ही हम व्रत कर सकते हैं?
देखिए, व्रत एक यज्ञ है। व्रत कहने के तो बहुत ही छोटा सा शब्द है व्रत, लेकिन व्रत का मतलब है कि एक तरह से एक यज्ञ में जैसे व्यक्ति दीक्षित होता है, उसी तरह से जब व्रत करता है तो उसकी पूर्व की भी तैयारी होती है।
जी।
उस पूर्व की तैयारी में अपने इंद्रियों का निग्रह करना और अपने मन को एकाग्र करना, शांत करना, किसी भी प्रकार के अभक्ष्य पदार्थों के सेवन से बचना चाहिए।
जी।
मन को परम सात्विक और निर्मल बना करके और व्रत में अपने चित्त को, अपने शरीर को, अपने आचरण को लगाना चाहिए। और शास्त्रीय विधि से, क्योंकि देवता होकर के और देवता का पूजन करते हैं तो जैसे देवता सात्विक विचारधारा के होते हैं, वैसे ही जनमानस को भी सात्विक विचारधारा को अपना करके और व्रत में दीक्षित होना चाहिए।
जी आचार्य जी, आपने अभी थाली में बहुत सारी सामग्री बताई है कि क्या-क्या सामग्री उसमें होना चाहिए, लेकिन एक सामग्री और होती है उस थाली में, वो होता है छलनी। छलनी से चांद को देखने की एक प्रथा होती है, उस प्रथा का क्या महत्व है? आखिर छलनी से ही चांद को क्यों देखा जाता है?
बहुत ही उत्तम प्रश्न आपने किया है। देखिए, छलनी पूजन सामग्री में प्रयोग किया जाता है, वह एक इसमें कथा आती है। कथा यह है कि शाकप्रस्थ में जो भग, जो अभी पूर्व मैंने आपसे कहा कि भगवान श्री कृष्ण ने द्रौपदी को कथा सुनाई है, तो जो Karva Chauth के व्रत की कथा है उसमें यह आता है कि शाकप्रस्थ द्वीप में एक सुधर्मा नाम का ब्राह्मण रहता था। उसकी एक कन्या थी, उसका नाम था वीरावती। वह वीरावती विवाहिता थी और Karva Chauth के दिन उस वह व्रत करने के लिए उद्यत हुई और वह व्रत थी भी, परंतु यह पूजा, क्योंकि हमने अभी पूजा के विधान में और मुहूर्त के संबंध में मैंने आपसे चर्चा की कि सायंकाल चंद्रोदय का इसमें महत्व है, तो इसलिए सायंकाल यह पूजा होती है।
जी।
लेकिन वह क्षुधा से व्याकुल हो गई, उसको बहुत जोरों की भूख लग गई। तो भाइयों ने कहा कि बहन आओ भोजन कर लो। उसने कहा कि भैया, चंद्रमा का जब उदय होगा और तभी मैं खा सकती हूँ, चंद्रमा के बिना उदय हुए, बिना उसको अर्घ्य प्रदान किए मैं कैसे खा सकती हूँ। उन भाइयों ने बहन के प्रेम में क्या किया कि एक कृत्रिम चंद्रमा बनाया और कृत्रिम चंद्रमा बना करके और छलनी लगा दिया और छलनी लगा करके और उसको वृक्ष के झुरमुट से दिखा दिया कि देखो बहन, चंद्रमा उदय हुआ आया है और अब तुम अर्घ्य प्रदान कर दो।
जी।
तो उन्होंने छलनी के माध्यम से ही वह ज्योति को, मशाल को, कृत्रिम चंद्रमा जो उन्होंने बनाया था उसको दिखलाया और उसको चंद्रमा समझ करके, क्योंकि चंद्रमा की उसमें से आकृति दिखलाई पड़ रही थी, तो इसके माध्यम से उन्होंने व्रत को तुड़वा दिया और उसने उसी कृत्रिम चंद्रमा को समझ करके अर्घ्य प्रदान किया और उसके बाद से भोजन कर लिया। तात्पर्य हुआ ये हो गया कि उसका जो पति था अदृश्य हो गया और उसमें चेतना शून्य हो गया। उसके बाद से वह विलाप करने लगी और क्योंकि करक चतुर्थी थी उस दिन, तो भगवती इंद्राणी पौलोमी आई तो उनका चरण पकड़ के उसने बहुत ही अनुनय विनय किया और कहा कि हे माता, हमारी इस अपराध को क्षमा करें और मैं क्या करूं वह बतलाए जिससे मैं अपने सौभाग्य को प्राप्त कर सकूं। तो उन्होंने कहा कि आप प्रत्येक वर्ष भर की चतुर्थी को आप कीजिए और इसको करने से आपको सौभाग्य की प्राप्ति होगी। तो जो छलनी विशेष है वो वहीं से एक चिन्ह के रूप में आया है कि उस छलनी के माध्यम से उन्होंने सबसे प्रथम उस मसाल रूपी यानी कृत्रिम चंद्रमा का दर्शन किया था, वहीं से जन सामान्य में भी वो छलनी भी पूजन के कार्य में प्रयुक्त होने लगी।
जी। जी। बाकी आचार्य जी, जिस तरीके से आपने हमेशा मतलब शुरू से आप बताते हैं कि इस व्रत में चंद्रोदय का बहुत महत्व है, तो अगर कभी कई बार ऐसा होता है कि ऐसे प्राकृतिक कारण की वजह से कभी-कभी चंद्रमा नहीं दिख पाता है, तो उस समय सभी व्रत जिन्होंने महिलाओं ने व्रत रखा है उनके दिमाग में, उनके मन में एक संशय बना रहता है कि चंद्रमा नहीं निकला है, अब हम बिना चंद्रमा के देखे, बिना उसको अर्घ दिए हम कैसे व्रत अपना खोल सकते हैं। तो उस स्थिति में उन महिलाओं को, उन लोगों को क्या करना चाहिए?
बहुत ही अच्छा आपने प्रश्न किया कि कई बार ऐसा हो जाता है कि मौसम के अव्यवस्था के कारण चंद्रदेव का दर्शन नहीं हो पाता है। तो वैसे स्थिति में देखिए, चंद्रो जैसे सूर्योदय होता है उसका एक समय होता है, वैसा ही चंद्रमा के भी उदय का समय होता है। तो अभी हम लोगों ने पूर्व में कहा कि सात बजकर के अट्ठावन मिनट तक, और स्थान विशेष से यह समय बदलता भी है, तो सात बजकर के अट्ठावन मिनट पर चंद्रोदय है, तो सात बजकर के अट्ठावन मिनट पर इसका तात्पर्य है कि चंद्रमा का उदय हो गया है। अगर वो हमारे दृष्टिपथ में बादलों के कारण, बादलों के ओट में रहने के कारण अगर चंद्रमा का दर्शन नहीं हो पाता है तो किसी भी प्रकार की चिंता नहीं करनी चाहिए। उस समय चंद्रमा का नेत्र बंद करके और मातृशक्तियों को आंख बंद करके, नेत्र बंद करके और चंद्रमा का दर्शन करके और उनको अर्घ्य प्रदान करना चाहिए, क्योंकि चंद्रमा देवत्व चंद्रमा में देवत्व है, वह देवता हैं, वह जनमानस की भावना को समझते हैं और आपके द्वारा प्रदान किए हुए अर्घ को वो अवश्य ही स्वीकार करेंगे। इसलिए मन में कभी भी ऐसी धारणा नहीं रखनी चाहिए कि चंद्रमा जब तक दिखलाई नहीं देंगे तब तक हम अर्घ नहीं देंगे, ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है। जिस समय चंद्रोदय हो गया, उसका समय हो गया, तो आप अर्घ उनको प्रदान कर सकती हैं और चंद्रमा आपके अर्घ को अवश्य ही ग्रहण करेंगे, इसमें कोई संशय की बात नहीं है।
जी, और आचार्य जी कुछ चीज़ों पे क्या बंदिशें भी लगती हैं कि करवा चौथ के दिन मतलब ऐसा कोई विशेष कार्य होता है जिसपे प्रतिबंध होता है कि वो हमें नहीं करना चाहिए?
देखिए, व्रत रहता है तो व्रत में जैसे नियम है, संयम है, अपने आचार विचार का ध्यान रखना चाहिए और किसी भी प्रकार से प्रयास करना चाहिए कि अगर सामर्थ्य हो तो हम यथासाध्य भगवान का चिंतन करते रहें और किसी भी प्रकार के से मन में क्रोध का, ईर्ष्या का, मत्सर का, लोभ का, दूसरे के दोषों को बताने का, यह सब कार्य नहीं करना चाहिए।
जी, ये तो हर व्रत के लिए कहा जाता है कि हर व्रत में एक साफ मन से आप अगर व्रत करते हैं तभी आपका व्रत सफल होता है। तो फिलहाल एक आचार्य जी हमारे एक व्यूअर्स का एक सवाल है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि व्रत रखने के लिए वैसे तो कहा जाता है, हमारे पूर्वज कहते हैं कि ये व्रत निर्जल रखा जाता है, लेकिन तब भी लोगों को जानना होता है कि कई बार ऐसी परिस्थितियां होती हैं कि निर्जल व्रत रखना संभव नहीं हो पाता है। तो इसीलिए हमारे एक व्यूअर ने एक ये सवाल आपसे जानना चाहा है कि क्या हम निर्जल व्रत अगर नहीं रख पा रहे हैं तो बिना निर्जल के भी हम क्या इस व्रत को कर सकते हैं?
जी, देखिए, शास्त्र की एक पंक्ति है कि शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम। यह जो व्रत है और यज्ञ है, हर एक प्रकार के संस्कार हैं, वह इस शरीर के माध्यम से ही किए जाते हैं। तो अगर शरीर असमर्थ है कि हम निर्जल नहीं रह सकते, तो जल पी करके भी श्रद्धा भावना के साथ इस व्रत को रखा जा सकता है। अगर शरीर का सामर्थ्य है तो शास्त्रीय क्योंकि विधान है, तो शास्त्रीय विधान में कई व्रत ऐसे हैं जो निर्जला भी रह जाते हैं, क्योंकि यह जैसे हम लोगों ने अभी चर्चा की कि यह एक यज्ञ ही है, तो ये एक यज्ञ है, इसमें हम दृढ़ इच्छा रखते हैं, इसलिए यह व्रत भी है। तो आचरण है कि हम निर्जल व्रत रहेंगे और जब चंद्रमा को हम अर्घ्य प्रदान करेंगे उसके बाद अपने इस शरीर को भी जल प्रदान करेंगे, यानी कि जल पिएंगे।
जी।
तो इसलिए अगर शरीर में सामर्थ्य है तो निर्जला रहें, अगर शरीर में सामर्थ्य नहीं है तो जल पी करके भी उत्तम भावना के साथ इस व्रत को किया जा सकता है।
जी। आचार्य जी, हमारी एक व्यूअर और हमारे साथ जुड़ चुकी हैं और वो जानना चाहती हैं कि एक जो भोर के समय सरगी खाई जाती है उसका क्या महत्व होता है और उसको खाने के लिए भी क्या कोई मुहूर्त होता है कि उसी मुहूर्त पे सरगी खाई जाती है? क्या बिना सरगी खाए भी हम व्रत कर सकते हैं?
ये वो जानना चाहती हैं आपसे।
जी जी, बहुत ही उन्होंने अच्छा प्रश्न पूछा है, क्योंकि देखिए सरगी जो होती है वो सासू माता के द्वारा दी जाती है। तो सासू माता के द्वारा सरगी का तात्पर्य यह हुआ कि उन्होंने व्रत करने के लिए आपको आज्ञा प्रदान कर दी। तो हमारे ज्योतिष शास्त्रीय विधान में और धर्मशास्त्र में जो दिन का प्रारंभ है वह सूर्योदय से माना जाता है। इसलिए सूर्योदय के पूर्व अगर आप उस खाद्य सामग्री को खा लेते हैं तो आप, इसका तात्पर्य हुआ कि आपने जो खाद्य सामग्री यानी जो सरगी है वह पूर्व दिन में ग्रहण किया है और उसके साथ आपको व्रत करने की आपकी सासू माता से आज्ञा की भी प्राप्ति हो गई। तो जो प्रातःकालीन के सूर्योदय के पूर्व आप सरगी को खा सकते हैं और सरगी को खा करके और आप इस व्रत को कर सकते हैं। अगर सरगी की प्रथा कई स्थानों पर नहीं भी होती है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि सूर्योदय के पूर्व तमाम माताएँ हैं, बहनें हैं, जो कई बार मेरे से भी कहती हैं कि गुरुजी हम, हम लोगों को खाने का मन नहीं होता है और हम लोग खा नहीं पाते हैं, तो क्या सरगी खाना आवश्यक है? कोई आवश्यक नहीं है। आप अपनी सासू माता को प्रणाम करके उनसे सरगी, अगर एक विधान है कि सरगी प्राप्त किया जाता है तो आप सरगी को लेकर के सिरोधार्य कर सकती हैं, यानी कि उसको प्रणाम करके उनका आशीर्वाद स्वरूप समझ करके उसको अपने पास रख सकती हैं और बिना सरगी खाए भी आप इस व्रत को कर सकती हैं, इसमें किसी प्रकार का दोष नहीं है।
अच्छा, सरगी में भी कोई विशेष मतलब ये है कि कोई पकवान ही खाना है या हम फल खा के भी सरगी कर सकते हैं? क्योंकि कई लोग सरगी में कुछ मीठा बनाते हैं, जो सुबह सुबह मीठा खाने के लिए बोलते हैं, तो कई लोग मीठा ही को शुभ मानते हैं, कई लोग ये होता है कि फल भी, तो उसमें भी कोई बंदिशें होती हैं या कुछ भी सरगी के उसमें हम कुछ भी खा सकते हैं?
हाँ, सरगी में मीठा भी खा सकते हैं, सरगी में फल भी खा सकते हैं, विशेष रूप से क्योंकि व्रत रहना होता है और देखिए विवाह के बाद यह व्रत किया जाता है, तो विवाह के पूर्व तो कन्या होती है और उसको व्रत करने का अभी उसको आदत नहीं है।
जी।
पहली बार वह ससुराल में अपने पति के दीर्घायुष्य की कामना के लिए ये Karva Chauth यानी कि कर्क चतुर्थी का व्रत रख रही है। तो एक जन सामान्य में एक व्यवस्था भी है, एक धारणा भी है कि अभी इसकी उम्र कम है तो हो सकता है कि क्षुधा से व्याकुल हो जाए। अभी पूर्व में हम लोगों ने कथा में सुना कि वह वीरावती नाम की जो कन्या थी क्षुधा से व्याकुल हो गई और उसके प्रेम में भाइयों ने उसको कृत्रिम चंद्रमा दिखला दिया, जिससे उसके पति के आयु पर संकट आ गया।
जी। जी।
तो ऐसा न हो और इसलिए उनको कुछ खाद्य पदार्थ में मीठा अन्न, मीठा पकवान आदि सासू के द्वारा खिलाया जाता है, सासू माता के द्वारा, ताकि उनको क्षुधा पीड़ित न करे, उनको भूख न लगे और निर्विघ्नता पूर्वक इस व्रत को कर सकें।
जी। जी। जी।
इसलिए चाहे फल हो अथवा पकवान हो, जो कोई भी सरगी के रूप में प्राप्त होता है, आप चाहें तो ग्रहण कर सकते हैं, न चाहें तो ग्रहण करने की कोई बाध्यता नहीं है।
जी। आचार्य जी, मेरे मन में एक जिज्ञासा और जाग गई है, क्योंकि आपने अभी बोला कि ये व्रत जो है शादी के बाद किया जाता है। अब हाल ही में जो एक प्रथा चल पड़ी है कि शादी के पहले भी लोग इस Karva Chauth का व्रत करने लगे हैं, तो ये एक एक फ़िल्मी आप कह सकते हैं क्या ये एक फ़िल्मी अ, व्रत बन गया है जिसमें फ़िल्मों की देखा-देखी लोग अब शादी से पहले भी ये व्रत करने लगे हैं। तो ये क्या शादी से पहले करने का भी इसका कोई महत्व है या ये सिर्फ़ एक फ़िल्मी ही अ, व्रत कहा जा सकता है?
वर्तमान परिदृश्य में यह प्रश्न आपका एकदम ज्वलंत प्रश्न है।
जी।
और देखिए, जब यह व्रत जो है वह पति की, जैसे आपने कहा कि दीर्घायुष्य की प्राप्ति के लिए किया जाता है, तो आयु की तो आप जानती हैं कि जब हमारे, हमारा जन्म होता है और जब हमारे यहाँ से प्रयाण होता है, उसके बीच का जो समय है उसकी एक संज्ञा आयु है, है ना।
जी।
तो वह आयु का तात्पर्य यह है कि आपसे अगर हमारा स्नेह है तो आपकी ये कामना है कि जब तक हमारे नेत्र खुले रहें, जब तक हमारा दिल दिमाग चलता रहे, तब मैं, तब तक मैं आपके सम्मुख उपस्थित रहूं। तो एक परस्पर मानव की एक संवेदना है, मानव के अंदर एक भावना है, उस भावना को प्रकट, प्रकट करने के लिए जन सामान्य में इस प्रकार की धारणा है।
जी।
जब तक विवाह नहीं होगा तब तक पत्नीत्व की प्राप्ति नहीं होगी, और जब तक पत्नीत्व की प्राप्ति नहीं होगी तब तक कैसा सौभाग्य और कैसा सुहाग। तो सुहाग की प्राप्ति तो तब होती है जब हम गृहस्थ धर्म की प्राप्ति करें। तो गृहस्थ धर्म की प्राप्ति विवाह से होता है और गृहस्थ धर्म का यह व्रत है। तो इसलिए जब वैवाहिक व्यवस्था का संपादन हो जाने के बाद से ही प्रकृति और पुरुष से यह सृष्टि हुई है, हम आप सभी जानते हैं। तो प्रकृति और पुरुष का जब मेल होता है तब एक दूसरे के संरक्षा के लिए इस व्रत को करना चाहिए। और बाकी जन सामान्य हैं, प्रेम भावना हमेशा बनी रहनी चाहिए। विवाह हो अथवा न हो एक अलग विषय है, लेकिन देखिए व्रत शास्त्रीय है, जैसे आपने कहा ना, तो कई बार आचरण ऐसा होता है कि जन सामान्य में धारणा बन जाती है क्या ये फिल्मी व्रत है, तो हंसी भी आती है कि फिल्मी व्रत नहीं है, आचरण कई बार फिल्मी हो जाता है।
जी।
तो कि शास्त्रीय विधान यह होता है कि आ, किसी भी चीज़ की पहले योग्यता होनी चाहिए।
जी।
तो पहले हम गृहस्थ बने और उसके बाद गृहस्थ में बताए हुए जो धर्म है उस धर्म का आचरण करना चाहिए। तो सबसे अच्छा यह होगा कि पहले गृहस्थ धर्म का वरण करें, यानी कि विवाह करें, और विवाह के बाद यह जो व्रत है उसका आचरण करें।
मतलब जो शादी के पहले जो व्रत ये Karva Chauth का व्रत करते हैं तो वो एक अ, जी।
वो उनकी एक भावना है परस्पर, मतलब कह सकते हैं कि जैसे हम किसी परीक्षा में जाने वाले होते हैं तो उस परीक्षा के पहले या किसी स्टेज प्रोग्राम के लिए जैसे जाते हो तो सबसे पहले रिहर्सल करते हैं।
जी।
तो जिन जो लोग ऐसा आचरण करते हैं उनके मन में इस व्रत के लिए पहले से ही यह भावना है, तो वह भावना ईश्वर की कृपा से वह विकसित होती रहे कि वह जो पहले कर रहे हैं विवाह के बाद भी करें।
जी।
क्योंकि कई बार हमारे सम्मुख यह प्रश्न आता है कि विवाह के पूर्व रखते थे लेकिन विवाह के बाद नहीं रखते हैं।
जी। जी। जी।
तो ऐसी बात न हो, जो भी करें जो शास्त्रीय मर्यादा है, शास्त्र का जो आदेश है, तो शास्त्र का आदेश जिस तरह से होता है हम उस तरह से अगर हम पालन करेंगे तो जो फल बतलाया गया है शास्त्रीय वह प्राप्त होगा।
जी। जी। जी।
अच्छा आचार्य जी, इसी के साथ में जैसे अभी तो हम नवविवाहितों के व्रत की बात कर रहे थे कि नवविवाहित भी ये व्रत करने लगे हैं आजकल, वहीं पर शास्त्रों के अनुसार ये व्रत हमेशा से विवाहित महिलाओं के लिए रहा है, लेकिन अब ये विवाहित पुरुष भी और नवविवाहित पुरुष भी ये व्रत कर रहे हैं, तो कितना हद तक, किस हद तक ये सही है विवाहित पुरुषों द्वारा भी ये व्रत किया जाना?
इसमें भी जैसा भी हमने पहले प्रश्न के जवाब में, प्रश्न के उत्तर में हमने कहा कि देखिए ये जो व्रत है वह अविवाहितों के लिए नहीं है, यह विवाहित लोगों के लिए ही है। और विशेष रूप से इस व्रत का करने का जो शास्त्राज्ञा है वह महिलाओं के लिए है, क्योंकि इसमें अखंड सौभाग्य की कामना की जाती है और सौभाग्य द्रव्य इत्यादि भगवती को, भगवान को अर्पित किया जाता है, जिसमें सिंदूर है, महावर है, मेहंदी है, चूड़ी है, बिंदी है इत्यादि सौभाग्य की कामना। तो देखिए पुरुषों का तो ये सौभाग्य नहीं है कि वह महावर लगाएं, सिंदूर अर्पित करें और सौभाग्य ग्रहण करें। और हमारे भारतीय संस्कृति में पति और पत्नी अलग-अलग नहीं माने गए हैं, पति और पत्नी एक माने गए हैं।
जी।
तो वर्तमान में कई बार जैसे आपने प्रश्न किया कि विवाहित लोग भी करते हैं और अविवाहित लोग भी करते हैं, तो शास्त्राज्ञा तो विवाहित के लिए ही है और विशेष रूप से हमारी मातृशक्तियों के लिए, माताओं के लिए, बहनों के लिए है। अगर कोई पुरुष अगर ये व्रत रखते हैं तो देखिए हमारे यहाँ प्रत्येक तिथियों में व्रत करने का यह आज्ञा है, चाहे वो प्रतिपदा हो, द्वितीया हो, तृतीया हो, चतुर्थी इत्यादि सभी, क्योंकि भारत तो त्योहारों का, व्रतों का, यज्ञों का देश है, तो कर, उसमें किया जाता है, लेकिन शास्त्राज्ञा ऐसी नहीं है।
जी। जी।
अगर कोई ये चाहता है कि हम पति पत्नी दोनों मिलकर के करें तो दोनों मिलकर के कर सकते हैं, उसमें भाव करते हैं, उनकी भावना अवश्य ही पूर्ण होगी, इसमें किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है।
जी आचार्य जी, जैसा आप कह भी रहे हैं और हमेशा से सबको मालूम भी है कि ये करवा चौथ का व्रत जो है वो पति की दीर्घायु के लिए रखा जाता है, तो इस व्रत में कितनी सत्यता है, इस वाक्य में कितनी सत्यता है कि लंबी आयु के लिए व्रत किया जाता है?
हम्म। देखिए, लंबी आयु का तात्पर्य यह है कि लंबी का तात्पर्य यह है कि अगर हम आपके सम्मुख खड़े हैं तो आप जब तक हैं तब तक मेरी भी स्थिति है, तो वो आपके लिए लंबी है। आपके अंतर्धान हो जाने के बाद अगर मैं हूँ तो आपके लिए इस लंबी के जो शब्द है उसका कोई तात्पर्य नहीं है। लंबी का तात्पर्य है कि हमारा जो सौभाग्य हो वह अखंडात्मक हो, हमारे जब तक इस धराधाम पर पृथ्वी पर सत्ता हो, यानी कि जब तक हम रहें तब तक हमारा सौभाग्य अटल रहे। इसलिए और देखिए जितने भी व्रत हैं, त्यौहार हैं, वह सब श्रद्धा के का माध्यम है। श्रद्धा विश्वास रूपिणौ, तो श्रद्धावान लभते ज्ञानम, तो श्रद्धा के द्वारा और विश्वास के द्वारा अगर हम व्रत आचरण इत्यादि करते हैं तो वह शास्त्रीय विधि विधान है, इसको कसौटी पर कसा जाने की कोई, कसने की कोई आवश्यकता नहीं है, अपितु यह भगवान श्री कृष्ण के द्वारा ही यह बतलाया गया है।
जी।
तो समस्त बातें अगर सत्य सिद्ध होती हैं तो इसमें भी अवश्य ही सत्यता है, इसको मान करके और व्रत करना चाहिए कि इसको करने से हमारा जो सौभाग्य है और हमारे जो पति हैं, जो हमारे संबल हैं, उनकी आयु भगवान और भगवती की कृपा से दीर्घायुष्य की व्यवस्था में परिणत होगा।
जी, बाकी आचार्य जी एक व्यूअर हमारे साथ और जुड़ चुकी हैं, उनका एक सवाल हमारे पास आया है। वो कहती हैं कि इस व्रत में एक विशेष परिधान की भी क्या कोई विशेषता होती है, क्योंकि जो पूर्वज होते हैं, जो बड़े बुजुर्ग होते हैं, उनके अनुसार एक परिधान विशेष रखा जाता है, तो उनका ये सवाल है, तो क्या परिधान विशेष की भी कोई महत्ता है या हम किसी भी परिधान में इस व्रत को कर सकते हैं?
देखिए, परिधान का बहुत महत्व होता है, जीवन में भी परिधान का बहुत महत्व है। परिधान जैसे हम कभी भी जाते हैं तो एक आचार्य का परिधान अलग होता है, एक सौभाग्यवती स्त्री का परिधान अलग होता है, एक चिकित्सक का परिधान अलग है, एक जो पुलिसकर्मी हैं, न्यायाधीश हैं, एडवोकेट हैं, अधिवक्ता हैं, उनका सब परिधान एक अलग होता है।
जी।
परिधान के माध्यम से हम उनको जान पाते हैं, उनको बतलाने की आवश्यकता नहीं है। शास्त्रीय विधान एक ये है कि देवम भूत्वा देवम यजेत। तो देवो भूत्वा देवम यजेत का तात्पर्य है कि देवता बन करके और हम देवता का पूजन करते हैं। तो हमारे शास्त्रीय परिधान जो हैं, ट्रेडिशनल आप जान ही रही हैं, तो उसमें है कि धोती और कुर्ता पुरुषों के लिए और हमारी मातृशक्तियों के लिए साड़ी का परिधान है। और सौभाग्यवती जो स्त्री होती हैं उनको लाल जो जोड़ा होता है अथवा कोई भी जो वैवाहिक परिधान होता है उसमें को पहन करके जिसमें संपूर्ण नारीत्व की भावना जागृत होती है।
जी।
तो और जब साड़ी पहनेंगे तो उस पर जो षोडश श्रृंगार की भी इसमें कामना है कि षोडश श्रृंगार को पहन करके उस दिन और इस व्रत को हम करते हैं, जो सौभाग्य सूचक होता है, सौभाग्य का चिन्ह होता है। तो इसलिए साड़ी उसमें प्रथम है, क्योंकि साड़ी इत्यादि जब हम आवरण करते हैं तो उस पर हमारा जो श्रृंगार है, जो आभूषण है, वो बहुत ज़्यादा अधिक ठीक बैठते हैं।
जी।
इसलिए इसमें ड्रेस का बहुत ही महत्व होता है।
जी, तो शैलेश जी, आखिर में हम चाहेंगे आप हमारे VAMA टीवी के माध्यम से इस करवा चौथ पर हमारे व्यूअर्स को एक मैसेज दें।
VAMA टीवी के सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन और हार्दिक स्वागत है। आप सभी मातृशक्तियों को इस Karva Chauth की मैं डॉक्टर शैलेश तिवारी बहुत बहुत शुभकामना देता हूं और आशा करता हूं, प्रभु से प्रार्थना करता हूं कि प्रभु आपके सौभाग्य को अक्षुण्ण रखें और आपकी मनोकामना अवश्य ही पूर्ण हो। बहुत बहुत शुभकामना, बहुत बहुत मंगल कामना और बहुत बहुत बधाई।
धन्यवाद आपको VAMA टीवी में अपना समय देने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी, बहुत बहुत धन्यवाद। आपको भी Karva Chauth की ढेर सारी शुभकामनाएं।
जी। तो ये थे आचार्य डॉ.शैलेश तिवारी जी, जिन्होंने हमें Karva Chauth से संबंधित काफ़ी अच्छी जानकारी दी है कि किस तरीके से हम पूजन विधि कर सकते हैं, किस तरीके की कौन-कौन सी सामग्री इस पूजन में इस्तेमाल की जाती है, तो किस तरीके से आप अपना व्रत कर सकते हैं और किस तरीके से आप चंद्रमा को अर्घ देकर अपने व्रत की फल की प्राप्ति कर सकती हैं। उम्मीद है आपको ये जानकारी काफ़ी पसंद आई होगी। अगले एपिसोड में हम फिर हाजिर होंगे एक नई जानकारी के साथ में। तब तक आप देखते रहिए VAMA टीवी श्वेता के साथ।